<laughs> चलो देख लेते हैं। UppCS 2023 का जो प्री वाला पेपर हुआ है 14 मई 2023 को, उसमें किस टॉपिक या किस सब्जेक्ट या किस सेक्शन से कितने question आए। 150 question आए थे, 200 नंबर का पेपर था, वन थर्ड निगेटिव मार्किंग थी। सबसे ज्यादा question आए हमेशा की तरह करंट अफेयर से, टोटल मिला के अगर आप इंडिया इंटरनेशनल के देखें तो 29 question आए। नंबर 2 पे इस बार हिस्ट्री रहा है, हिस्ट्री से 26 question आए, एंशिएंट के 10, मिडिवल के 5 और मॉडर्न के 11। ठीक, नंबर 3 पे पॉलिटी 22 question आए हैं। नंबर 4 पे ज्योग्राफी 21 question आए हैं, जिसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी के 11 हैं, इंडियन ज्योग्राफी के 10 है। साइंस के 19 question आए हैं, इकोनॉमिक्स के 11 question आए हैं, जिसमें से 7 करंट अफेयर के हैं। समझ में आ गई। मिसलेनियस से 10 question आए, मिसलेनियस इस बार थोड़ा सा कम हुआ है। एक इन्वायरमेंट से 6 question आए हैं, यूपी स्पेशल से 6 question आए हैं, 2 जो है यूपी करंट के हैं, 4 यूपी जीके के हैं। ठीक है, अब ओवरऑल अगर आप देखें तो टोटल करंट से 38 question आए, कैसे 29 हो गए टोटल करंट वाले, 7 हो गए आपके इकोनॉमिक करंट जो बजट इकोनॉमिक सर्वे सब मिला के, और 2 question आए हैं यूपी करंट से, तो टोटल मिला के 38 question आए हैं करंट अफेयर से। सबसे ज्यादा weightage है स्टडी फॉर civil services के, जिसने 780 पेजेस का प्री वाला स्टडी मटेरियल फॉलो किया होगा, या फिर हमारे ग्रुप में स्टार्टिंग से जो लोग हैं वो लोग काफी अच्छा पेपर करके आए, मेरे पास पूरा फीडबैक आने लगे हैं। सारे question जो हमारे से आए हैं बाकायदा प्रूफ के साथ टेलीग्राम में दिखाते जा रहे हैं आपको, आप पूरी पिक देख सकते हैं। मजा आ गया भाई, इतना बढ़िया पेपर बनाया है uppsc ने इस बार। फैक्चुअल पेपर भी है, कुछ कॉन्सेप्चुअल, कुछ अच्छे यूनिक जो है क्रिएटिव question बनाए हैं, जो बात है तारीफ करनी पड़ेगी। इस बार के पेपर में ज्यादा बहुत डिस्प्यूटेड question नहीं रहे हैं, तो जो पढ़ाई करेगा उसका सिलेक्शन होगा। uppcs के लिए देखिए कुछ और चीजें ध्यान रखिए, कई लोग का जो है खराब भी हुआ है जो हमारे से नहीं एसोसिएटेड थे, कई लोग के अभी मैसेज आए हैं। देखिए uppcs के लिए सिर्फ एक ही सोर्स है, स्टडी फॉर civil services को अगर आपने फॉलो कर लिया लगातार, चाहे जैसा पेपर आ जाए, easy moderate tough analytical conceptual, आज इन सबका मिक्स आया, फिर भी स्टडी फॉर civil services से अगर आपने पढ़ा है तो कट ऑफ से बहुत ज्यादा का आप निकाल लिए होगे अब तक, क्योंकि रगड़ के प्रैक्टिस भी हमने कराई थी। आपने देखा होगा कई सारे question तो पेड क्विज से ही आ गए हैं। हर बार की तरह इस बार भी हम एक पीडीएफ रिलीज करेंगे, कितने टोटल question आएंगे विद प्रूफ, बाकी सारे स्क्रीनशॉट डालते आ रहे हैं, देख लो यार टेलीग्राम में। साल भर की मेहनत जो होती है ना, वो जिस एग्जाम जिस दिन होता है uppcs का या फिर जब रिजल्ट आता है तब बड़ी मजा आ जाती है, एकदम से एक अलग सी जो है खुशी आ जाती है कि हाँ भाई मेहनत सफल हो रही है। जो लोग भी uppcs के प्री में नहीं निकल पा रहे हैं, स्टडी फॉर civil services का साथ एक बार एक साल जुड़ के देखिए, प्री क्लियर होगा। कई लोग ऐसे हैं, अ, पिछली बार भी थे, उससे पहले भी थे, जिनका 4-5 बार से प्री नहीं होता था, स्टडी फॉर civil services ज्वाइन किया, फाइनल हो गया। ठीक है, जब भी uppsc का कोई रिजल्ट आता है तो सबसे ज्यादा selection study for civil services से ही होते हैं। इस बार जबकि थोड़ा सा ट्रेंड चेंज हुआ है, फिर भी स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में जो हमने दिया था सब कुछ ऑलरेडी कवर किया है। कुछ लोग कह रहे हैं 780 पेजेस में सब कर दिया था। भाई 780 पेजेस में सब करना पॉसिबल है? हिस्ट्री की बुक लेके देखना जाके 1200 पेजेस की हिस्ट्री की बुक ही होती है। हमने 780 पेजेस में पूरा सब कुछ जीएस ला दिया था। अब 2024 के लिए तो 780 पेजेस इंपॉर्टेंट तो नहीं होंगे क्योंकि ट्रेंड बदलेगा। फिर से कुछ और नंबर ऑफ पेजेस कम करने की कोशिश करेंगे इस बार। अगली बार प्री में कुछ और जो है नंबर ऑफ पेजेस कम करके, बल्कि पहले से ही दे देंगे सिलेक्टिव करके, अपडेट और रिवीजन करके। एक जरूरी सूचना है आप लोगों के लिए, 2024 की पूरी शुरुआत से लेकर सिलेक्शन तक की तैयारी करनी है। 24 मई से कंप्लीट बैच चालू हो रहा है, फाउंडेशन प्री वाला और मेंस वाला भी, सब कुछ उसी में मिलेगा। कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा। अगर आपने हमारा स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का बैच लिया, आपको कहीं से कुछ नहीं पढ़ना है, सब उसी में मिलेगा। Current affair, test series, paid quiz जो है आंसर राइटिंग, जीएस वन से लेकर सिक्स तक का मटेरियल, बीच बीच में सारे अपडेट, सब कुछ जो जरूरी है परीक्षा में सिलेक्शन के लिए वो आपको हमारे ग्रुप में दे दिया जाएगा। 2023 वाला मेंस आने वाला है 23 सितंबर को, अभी करीबन 125-30 दिन बचे हुए हैं। उसकी कंप्लीट तैयारी के लिए हमारे बैचेस चालू हो रहे हैं 17 मई से। कंप्लीट मेंस की प्रिपरेशन का, हिंदी का, आंसर राइटिंग का, without model answer, with model answer, GS पाँच छः सबका, जीएस पाँच छः वाला सब तैयार है, टेंशन मत लो, 17 से मिलना चालू हो जाएगा। और 20 तारीख से uppcs 2023 का मेंस की कंप्लीट बाइलिंगुअल पूरे ऑफिशियल सिलेबस पे बेस्ड टेस्ट सीरीज चालू हो रही है। आप उसको हमारे नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके ज्वाइन कर सकते हैं। भाई uppcs ही जो है स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का मेन जो है रहता है, स्टेट पीसीएस पे ही हम ज़्यादातर फोकस करते हैं। बहुत जल्द जो है आरओ और बीओ की वैकेंसी आने वाली है। जो लोग भी भाई uppsc के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज को फॉलो करना चालू कर दीजिए, बस कहीं इधर उधर ना पढ़ें। 10 सोर्स को फॉलो करने से बढ़िया है सिर्फ स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज को कंप्लीटली रिलीजियसली रेगुलरली अगर आप फॉलो कर लो तो सिलेक्ट ही हो जाओगे। कुछ और चीजें आपको याद रखनी चाहिए कि सबसे पहली बात तो भाई प्रैक्टिस प्री के लिए बहुत जरूरी है। बिना प्रैक्टिस के क्वेश्चन जो है आप प्री नहीं निकाल सकते हैं। पढ़ना तो है जरूरी, लेकिन प्रैक्टिस भी करके जाना होता है, क्योंकि इस बार कुछ क्वेश्चन ऐसे आए जिसमें एलिमिनेशन मेथड लगते ही लगते हैं। ट्रिकी क्वेश्चन है, आप अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे, प्रैक्टिस करते time smart guessing, tricky plus elimination method, reverse engineering, बहुत सारे कॉन्सेप्ट आप अपने आप ही सीख जाते हो। और मेंस के लिए सिलेक्शन लेना है तो सिर्फ और सिर्फ आंसर राइटिंग ही आपको सिलेक्शन दिला पाएगा। पढ़ चाहे जितना लो, लिख नहीं पा रहे हो तो कुछ नहीं हो सकता है। अगर uppcs की बिल्कुल जो है आपको सिलेक्शन वाली ही तैयारी करनी है, सिर्फ स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज को फॉलो करते रहिए, जितना जरूरी वो हम सब करवाते रहते हैं। इवन हमारे फ्री इनिशिएटिव, मतलब हमारा जो मेन यूट्यूब चैनल है स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का, और टेलीग्राम के जो एक मेन चैनल है और क्विज वाला, इन दोनों को भी फॉलो कर लिया। लगातार जो हम नोटिफिकेशन देते रहते हैं वो लगातार फॉलो करके अप्लाई कर लिए तो आराम से निकाल लोगे, चाहे जैसा पेपर आ जाए।